सबसे पहले मंचपर आसीन, मानिय परधान मंत्री श्री निरेंद्र मोधी जी, भारतिय कैबिनेट के मेंबर, एस जी पी सी, दिली के परधान, और आज छोटे से अपजादों को नतमस्तक होने के लिए यहां पर पहुँचे हुए, जितने भी लोग आए हैं, और पूरी दुनिया में, यहां यहां भी देखा जा रहा है, सुना जा रहा है, सब को मेरा परणाम, नमशकार, सास्रीकाल, वाईगरुजी का खाल्सा, वाईगरुजी की फद्दे, ऐसी कुर्बानी की मिसाल दुनिया में नहीं मिलती, यहां पर नौ साल और साथ साल के सहवजादों ने ईन नहीं मानी, हार नहीं मानी, बहुत जुल्म किये गए, लालच दिये गए, उन्होंने कहा, दश्मेश पिता के लाल हैं, और वो साहिबे कमाल है, बाबा जुरावर सिंग, बाबा फते सिंग, पूरी दुनिया से आज, लोग चल कर, फतेगाड साब आ रहे हैं, यहां भी वो हैं, वहां गुर्दवरा साब में जा रहे हैं, एक बात मैं कहनी चाहूँगा, बहुत कम लोगों को शायद पता होगा, जब दिवार में चिने जा रहे थे, छोटे सहब जा दे, तो प्रधान मंत्री जी, जब दिवार घुटनों तक आई, तो घुटने थोड़ा आगे रहते हैं, इंट को तोड़ना पर पर न था, इंट पर अथाओड़ा चलाना था, इतना जालिम था सूबा सरहंद, बोला इंट पर अथाओड़ा नहीं चल रहे गा, चारों घुटने च्छील दो, चारों घुटने अथाओड़े से च्छील द इतना जलम हुगा। फिर भी बोले सोने हाल के जाकारे बाबा जोरावर सिंग जी की आँखों में पानी आ गया। तो छोटे सहब जादे बाबा फते सिंग जी ने बड़े भाई से पूछा भाई साब क्या डर लग रहा हैं मौत से आँखों में पानी है। तो बाबा जोरावार सिंग्जी ने कहा फते मुझे मौश से डर नहीं लग रहा ये आंखों में पानी तेरे बारे में सोच के आ रहा है तु दुनिया में आया मेरे बाद था जाएगा मेरे से पहले क्योंकि उनका कादी छोटा था गर्दन तक दिवार पहले छोटे साफ जादों के पहुंच दी थी ऐसी कुरबानी और इसको इस पूरे महीने कोई बैसे तो सोग के तौर पे बनाए जाता है लेकिन मैं जहाँ रहा है बच्पन में मेरे दादा दादी बीस तारीख के बाद चार पाई पर नहीं सोते थे दस दिन तो बच्चों के मन में सवाल आई जाता है हम मैं अपने माबाब से पूछता था दादा दादी चार पाई पर क्यों नहीं सोते तो उन्होंने बताया के बेटा ये जो महीना है ये जो हफता है ये बहुत ही अफसोस का है जैसे घर में मौत हो जाए लोग चार पाई पर नहीं सोते ये अपने छोटे सहब जा दे उनकी शहीदी का हाफता है तो लोग चार पाई पर नहीं सोते अफसोस मनाते हैं कोई खुशी का कोई खुशी का फंक्शन नहीं करते इसको जोड मेल कहा जाता है जोड मेला नहीं जोड मेल सर जोड कर बैठो और अफसोस करो और कुरवानी को याद करो और अगली पीडियों को बताओ कि जुलम के खिलाफ ऐसी कुरवानी नौर साथ साल की उमर में हो गई थी आदमी बड़ा सालों से नहीं आदमी बड़ा ख्यालों से होता है ख्याल बड़े थे उनके खून में जबर और जुलम के खिलाफ लड़ने की दिर्टा थी आज हम सभी अमरे योदाओं को याद करते हैं शीद आजम भगेस सिंग राजगरु सुगदेव शीद उदम सिंग जी का जनम दिन है आज क्यों याद करते हैं लोग उनको कभी भी याद नहीं रखते जो बैंकों में खाते खुलवा कर जाते हैं और लोग उनको कभी भी नहीं भूलते जो दिलों में खाते खुलवा कर जाते हैं इन शहीदों ने इन गुरुओं ने इन पीरों ने इन सहफजादों ने हमारे दिलों में खाते कुरवाई हुए है रहती दुनिया तक इनको याद किया जाएगा और मानिया परद्धन मत्यजी आपने आज इस शहादत को बहुत दुनिया में पहुचाया बहुत से लोग आज पहली वार उनको शहाद पता चल रहा होगा कि क्या हुआ था तो इसके लिए पंजाब की तीन करोट जानता की तरफ से मैं आपका धन्यवाद करता हूँ और एक और आपने पंजाब को तफ़ा दिया है कि जी टुएंटी के दो समेलन एक एजुकेशन और एक लेवर पर शिरी अमरसर साब में होंगे और अमरसर साब गुरू पीरों की धरती है दुनिया से लोग आएंगे हम उनको दरवार साब दिखाएंगे जलेंबला बाग दिखाएंगे बागा बॉर्डर की प्रेड दिखाएंगे हमारे जवानों की उनको दुर्गयाना मंदर दिखाएंगे जगा रामतीर्त दिखाएंगे और उनको बताएंगे कि हम ये लोग हैं हम अपनी हॉस्पिटल्टी के लिए मेजबानी के लिए माने जाते हैं खुद भूके सो जाते हैं महमान के लिए हम बेस्ट से बेस्ट जो घर में खाना होता है वो दे दे तो पूरे दुनिया भर में जितने पंचाबी हैं जो नतमस्तक हो रहे हैं इस शहीदी को मैं उनको भी परणाम करता हूँ और आपने आज यहां मुझे भुलाया मान संबान दिया मैं आपका बारी हूँ और इस कुरवानी को और भी दुनिया तक पहुचाना है आने वाली जनरेशन को भी बताना है कि सिर्फ इस उमर में कुछ पेरंट से मांगा नहीं जाता इस उमर में समाज को जान भी दी जा सकती है कुरवानी भी दी जा सकती है तो जैसे के बहुत ही कमाल कीरतन हो रहा था बड़ी सिंक्रोनाइजेशन थी बहुत अच्छे तरीके से याद किया गया उनको और उसमें भी यही क्या गया था कि जिसकी जुबान पर फते उसकी जहान पर फते इसलिए मैं आपको यही कह रहा हूँ वाहिगर जी का खल्सा वाहिगर जी की फते हो रहा था बड़ी सिंक्रोनाइजेशन थी बहुत अच्छे तरीके से याद किया गया उनको और उसमें भी यही क्या गया था कि जिसकी जुबान पर फते उसकी जहान पर फते इसलिए मैं आपको यही कह रहा हूँ वाहिगर जी का खल्सा वाहिगर जी की फते